फ्रैंक्स जीन वुमन्स को गर्मियों में बहुत जादा ब्लीडिंग होता है पीरियट्स के दोरान तो वह उस कंडिशन में कौन से प्राणयाम करें आज मैं आपको दो प्राणयाम बतलाने जारी हूँ जो आपकी ब्लीडिंग को कंट्रोल करेंगे और आपको इंटर्नली थ निकाल के टंक से स्वास ठीचनी है और नॉस्ट्रिल से नापके छिद्रों से बाहर निकालनी है तो किस प्रकार एक बार देखें आप इस प्रकार आपको शीतली प्राणयाम करना है एक बार और करेंगे हम आखें बंद करें पहला तो हमने शीतली प्राणयाम की बात करी अब सेकेंड शीतकारी प्राणयाम जिन लोगों से जिन महीलाओं से टंग रोल नहीं होती है वह अपने दातों के थू करें शीतकारी प्राणयाम किसे कहा जाता है इसमें आपको अपने दातों को आपस में जॉइंट करना है और जो भी हमारे दातों के बीच में गेप है उससे आपको स्वांस खीचनी है और नॉस्ट्रिल से छोड़नी है और टंग को अंदर जो लाइन पर उपर की और रोल करके रखना है जब आप स्वांस खीचे और नॉस्ट्रिल से जब आप छोड़ें तब आप टंग को रिले शीत कारी प्रणायाम एक बारोल करेंगे और जब आप अपनी टंग को रोल करते हैं डातों को जॉइंड करके स्वांस खीचते हैं उसके बाद आपको अपने सलाइवा को गटकना हैं फिर स्वांस छोड़ना हैं तो शीतली, शीतकारी, प्राणायाम जो गर्मियों में बहुत ज़्यादा दिलाता है और पीरियर्स के दोरान जिन वूमन्स को बहुत ज़्यादा ब्लेडिंग होता है उन्हें भी काफ़ी रिलीफ मिलता है तो एक बार आप भी जरूर ट्राइ करके देखे मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और चेनल को सब्सक्राइब जरूर करें फिर अगले वीडियो में मिलते हैं नए टापिक के साथ